Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet tiwari और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ छोटे बालों में अगर आप मार्केट जा रहे हो, शॉपिंग करने जा रहे हो, बालों को ओपन नहीं रखना है तो इस टाइम पे आप क्या करोगे, इसी टाइप का कुछ hairstyle आप लोगों के साथ शेयर करने वाले। वीडियो को एंड तक देखिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके की न्यू न्यू वीडियो की अपडेट आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। से पहले एक रिक्वेस्ट है, मेरा एक और चैनल है जिसे मैं skin care routine, tips and makeup tutorial video share करते रहती हूँ। तो उस चैनल पे आपको स्किन में कोई भी प्रॉब्लम है तो हर चीज़ का सोल्यूशन उस चैनल पे आपको मिल जाएगा। तो please go to my second channel, Preet Tiwari two channel का नेम है। वहाँ पे आपको मेकअप ट्यूटोरियल, ड्रेस के according makeup and skin types के अकॉर्डिंग स्किन केयर रूटीन मिल देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इंस्टा आईडी Preet tiwari 24 है, तो वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो कर लीजिएगा। तो ज़्यादा बातें ना करते, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते वीडियो को स्टार्ट कर ले, कर लेते हैं। वीडियो को कर दीजिए अभी से लाइक, क्योंकि वीडियो होने वाली काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल। अगर आपके बाल बहुत छोटे हैं तो आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने बालों को ले लेती हूँ और अच्छे से कॉम करेंगे, हाई पोनी टेल बना लेंगे एक, अच्छे से कॉम करना है। मैं यहाँ पे लॉन्ग टूर के लिए, मतलब लंबा सफ़र तय करने वाली, चौबीस घंटे का सफ़र है मेरा। तो इस, इस आ, इसी टाइप का बन बना के मैं गई थी और ये मेरा बन बिल्कुल भी टच से मस नहीं हुआ। मैं घर घर पे पहुँच गई थी और मेरा ऐसे का ऐसे बन टिका हुआ था। तो इस तरीके से आपको भी करना है जैसे मैंने किया है। मेरे बाल अभी छोटे हो गए, मैंने कट किया था, जिस वीडियो जिसका वीडियो भी मैंने शेयर किया था वो वीडियो आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आया, उसके लिए thank you guys, thanks a lot guys. और सारी वीडियोज़ को भी ऐसे ही प्यार दीजिए, सपोर्ट दीजिए। तो इस तरीके से पोनी बनाने के बाद से फ्रंट से मैं कुछ इस तरीके से अपने बालों को खींच लेती हूँ, जिससे कि मेरे बालों में एक पफ बन जाता है एंड वॉल्यूम आ जाता है। उसके बाद जैसे आपके बाल छोटे हैं तो आप पूरा राउंड करोगे तो आपका बन जो है वो बहुत बड़ा नहीं बनेगा। तो उसके लिए जैसे मैंने किया, बैक कॉम्बिंग कर देनी है एंड इस तरीके से आपको बालों को सिंपली, बहुत छोटे बाल है तो एक बार राउंड तो हो ही जाएगा। इसके बाद इस तरीके से एक छोटा सा क्लचर लेना है और लगा देना है, कोई यूपिन कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं। और आपका बन यहाँ पे बन के रेडी हो गया है। आप कितना भी लंबे टाइम के लिए सफ़र कीजिए, जीन्स पहनिए, साड़ी पहनिए, सूट पहनिए, ऑल ड्रेस के साथ ये hairstyle जाएगा। मैं यहाँ पे सूट पहना है मैंने और ये मैं इस तरीके का दुपट्टा लूँगी अपने सूट के साथ और मेरा hairstyle ऐसे ही रहेगा। ये काफ़ी स्टाइलिश भी लगता है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है और बहुत आसान है, कोई भी बना सकता है। और बहुत छोटे बालों पे भी, बहुत छोटे तो क्या मतलब शोल्डर लेंथ तक हेयर पे बना सकते हो आप लोग। तो कैसा लगा आपको वीडियो, I hope कि पसंद आया हो। और ये देखिए बन का फाइनल लुक। तो इस तरीके का एक क्लच और एक रबड़ बैंड की मदद से आप इतना सुंदर छोटे बालों में इतना सुंदर सा हाई बन बना के रेडी कर सकते हो, जो कि काफ़ी हेल्प हेल्पफुल रहेगा आपके लिए और बहुत ज़्यादा स्टाइलिश भी लगता है और काफ़ी कंफर्टेबल रहोगे आप, आपके बाल आपको इरीटेट नहीं करेंगे। और स्किन पे जो प्रॉब्लम्स आती है, आंखों के आस पास में जो रिंकल्स आ जाते हैं, उसके लिए वीडियो मैंने अपने सेकेंड चैनल पर अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने नहीं देखा तो जल्दी जल्दी जाओ गाइस। आजकल सबको भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में, जैसे बाहर हम लोग धूप में धूप पॉल्यूशन, धूल मिट्टी की वजह से हमारी स्किन जो है टाइम से पहले ही लूज होने लग जा रही है। तो उसका सोल्यूशन मैंने बताया है अपने Second वाले channel पे। अगर आपको आपके भी आइज़ के आसपास रिंकल्स आ रहे हैं, आप अपनी एज से बहुत ज़्यादा दिखते हो या फिर अपनी एज के ही हो, आपको अपनी एज से थोड़ा सा कम दिखना है, तो इस टाइप की टिप्स मैं लेकर आती हूँ अपने सेकंड चैनल पे। तो please go to my second channel. और आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कुछ न्यू hairstyle के साथ, कुछ न्यू टिप्स के साथ। Thanks for watching, love you all, take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।